प्रोग्राम सफर हज में आप सभी का स्वाखबाल है आज हम मौईद हैं चमिलनाडू के जारू हुकुमत शहर चन्ने में ग्राविडों सी सर्चमिलनाडू के सफर हज की अपनी अकलब तारीश रखी है माजी में यहां के मुसल्मान मौंबई से हज पर रवाना हुआ करते थे उस वक्त मौंबई में रहने वाले मदरासी मुसल्मानों ने यहां के आजमी ने हज की तहूलत के लिए मदर के लिए मुंबई में ही बैतल हुजाज तामीर किया था जो आज भी मौजूद है जो ही शहर चन्ने से हज के लिए रास्त परवादों का सिल्सिला शुचू हुआ तो यहां के मुसल्मानों ने हुकूमत की माली इमदाद का इंतजार नहीं किया बलके अपने सरफेखाद से शहर चन्ने में ही एक खूरत हज हूस तामीर किया इन तमाम बातों से आप अंदादा लगा सकते हैं कि तेमिल नारू के मुसल्मानों में खिदमत का जज़बा किस पदर मौजूद है तो नादरीन इस वक्त हम मौजूद हैं शहर चन्ने के हज हूस के सामने चलिए यहां दाखिल होते हैं और देखते हैं यहां सफर हज के इंतजामा किस तरफ हज़ए गया है और आजमीन हज किस तरफ रिजवत यहां की जा रही है आए नबियों के सरदार आए वलियों के सालार आए है तिरे दरवार मेरे तुझ पे जाओ जिरसार या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल सजे हुए हैं मदीने के खाफ आँखों में कदम बढ़े हैं मुहम्मद स्लिल्लाव लिए वसल्म की रह गुजर की तरफ बसा है खाने काबा हमारे सीने में हमारी आँखे लगी हैं खुदा के घर की तरफ मुंबई और देहली के बाद शेहर चुन्ने को मुल्क का तीसरा हज एंबारकेशन पॉइंट बनने का अजास हासिल है यहां से हज के लिए रास्त परवाजूं का सिल्सला 1987 से शुरू हुआ है एक वक्त था तमिल नाडू के मुसल्मानों को हज पर रवाना होने के लिए तवील सफर तै करना पड़ता था 1300 से जायद किलोमीटर का फासला तै करते हुए यहां के आजमीन पहले मुंबई और फिर मुंबई से हज के लिए रवाना होते थे उस वक्त तमिल नाडू के आजमीन हज को कई दुश्वारियों कई मसायल से गुजरना पड़ता था लहाजा मुंबई में रहने वाले मदरासी मुसल्मानों ने अपनी रियासत से मुंबई आने वाले आजमीन हज की खिदमत और रहनमाई का बेड़ा उठाया इस मकसद को अंजाम देने के लिए 1965 में मदारस हज सर्विस सोसाइटी कायम की इस सोसाइटी के तहत 1973 में मुंबई में बैतुल हुजाज तामीर की आख़या पहले पहले जब जहास मुंबई में जाती थी ऊस जमाने से हाजियों के खिदमत में हम लोग ही वहां से हमेशा तीन जहास जाते थे टरमिनाट के हच बंबई में आकर ठायर कर वहां से हच को जाते थे वहां आने से उनको बहुत सारे मजबूरियां होते थे जबान से ठायरने से बहुत सारे मजबूरियां थे इसको समझते समझते हम लोग पहले खायम किये मुंबई में एक हज़ोस खायम करने का इरादा हुआ जब ऐसा इरादा हुआ उसके अधारे के तरफ पर उसको बनाने का हम लोग सोचे इसलिए वहाँ पहले पहले मिड्रास हज सर्वी सोसेटी के नाम पर एक अधारा वहाँ के चीफ प्रिजनसी मैस्टेट जनाब नसुल्ण साब के सदारत पे हम लोग शुरू किया जूही चन्नई से हज के लिए रास्ट परवाजू का सिल्फला शुरू हुआ मद्रासी मुसल्मानों में अल्ला ताला के महमानों की खिद्माद करने का जजबा मानो और बढ़ गया मुंबई के बाद चन्नई में भी हज हाउस तामीर करने का मनसूबा बना चंद साहिब सर्वत अफराद आगे आए और देखते ही देखते चन्नई के चोलई इलाके में पाँच मंदला खूबसूरत हाज हाउस तामीर हुआ मुल्क का ये वाहिद हाज हाउस है जो हुकूमत के माली तावन के बगयर तामीर हुआ है लग से जेसा बंबय में हम लोग बनाए वह इसलिक बनाने का फ़ैसला हम लोग कमिटी ने की ती तामिरौड हुआ हुआ सुसारी से ने करी थी पहले पहला एक साल दो साल तक चन्ने से तामिरौड के हाजी फ़कDisल करना भगा हाजी पह आए थे तो उसके बाद पिर करना रगा शुरू हो गया बेंगलोर से तो बाद में जैसे भी हमारा शुरू हो गया यह सब रिगुलर होने लगा तो हम लोग जगे की तलाशी करते करते आज जो हजवस बना हुआ है वो हमारे मैनेजिंग ट्रस्टी हाजी अब्द्शुकूर साहब आने कर अब्द्शुकूर साहब का जगा था उनके पास हम लोग रिकोस किये उन्होंने जो मार्केट के रेट से भी आदे खियमत पही इतना बड़ा जगा हमको दस गिरोंट तक हमको दिये उस टेम पर ये करोट में जबीन खरी दे थे उसके बाद ये बिल्डिंग बनाने लगे चुन्नई के हज हाउस में 110 कमरे और 3 बड़े हॉल मुझूद है बाइक वक्त 500 से जायद आजमीन हज यहां कयाम कर सकते है मर्द और खवातीन के लिए अलग-अलग इबादत गाहें मुझूद है हाज हाउस के ग्राउंट फ्लोर में लगेज जमा करने पासपोर्ट, करंसी एक्सचेंज और सफर की दीगर कारवाईयां अन्जाम दी जाती है जबके इमिग्रेशन और कस्टम की कारवाई एरपोर्ट में होती है आजमीन हज की आमद से लेकर उन्हें रवाना करने तक हर जगे, हर मरहले में रजाकार, खिदमत और रहनमाई करते हुए नजर आते हैं चन्ने के हज होस में रजाकारों की खिदमत काबल दीद होती है हर सेक्शन में रजाकार मौझूद रहते हैं और पुर्खलूस अंदाज में आजमीन हज की खिदमत करते हैं बताएए आपकी क्या खिदमत है हमारा अगर खिदमत यह है कि हम हाजियों की लगेज लेकर रखते हैं, हमारा मेरी जिम्मेदारी है कि हम इसको एंट्री करने का है, लगेज एंट्री करके, टोकन डालके, टोकन लगाके हम लगेज अंदर रखते हैं जो हाजियां आ रहे हैं उनका फ्लाइट अलाटमेंटर के चेकर कितना फ्लाइट प्वस्ट जानकर उनके लेकर इसमें डालते हैं हम लेकेज रूम में 17-18 साल से मैं फिद्मत कर रहा हूं यहां पर 2002 से 17-15 साल से फिद्मत कर रहा हूं हम इदर रूम बुकिंग की जिमादारी है हमारे काउंटर पर पांच आदमी इदर इंचार्ज है यह मेंट बिल्डिंग के बजाए हमारे पास अनेक्स बिल्डिंग भी है उधर तीन-चार आदमी है जब भी हजका सिजन आता है और हजका सिजन के वह पर खिद्मत अलहज्जाज का जो हमारा गुरूप है उसमें मैं शामिल होता हूं यहां पर 15 साल से मैं हाजियों के खिद्मत कर रहा हूं यहां से हाजियों मक्य की जाकर आने के बाद में रिटन उनके मकान को जाते हैं उनके लिए हम टिकेट यहां पर आसानी सिफ़ उनको रिजर्व करके देते हैं और उनके दोस्ताइबाप आके उन्हों रिटन जाते है ना, उन लोग को भी हम यहां पर टिकेट आसानी से बुकिंग करके देते हैं, कोई तकलिफ नहीं हाजी होंगू तकरीबन एक सो रजाकारों के इलावा, हज हाउस का अमला, रियासती हज कमीटी का अमला, एरलाइन्स और महके में पॉलीस के एहलिकार, डॉक्टर यहां दिन और रात अपनी खिदमात अंजाम देते हैं बहराल, यहां के तमाम तर इंतिजामात को आजमीन हज और उनके रिष्टेदार इत्मिनान बख्ष करार दे रहे हैं आम दिनु में चन्नई के हज हाउस का इस्तमाल शादियों के लिए किया जाता है साल भर शादियों और लाजिंग से हासल होने वाली आमदनी का एक बड़ा हिस्सा सफर हज के इंतिजामात पर खर्च होता है इसी आमदनी से हज हाउस के मुलाजमीन की तनखाहे अदा की जाती है यहां तक कि तालीमी तरकी के लिए कई प्रोग्राम हाज हाउस की सोसाइटी के जरीए खो रहे हैं बहराल रूहानी और मुकदस सफर की अंजाम दिही के मकसद के साथ चन्नई का हाज हाउस मिल्लत की तालीमी और मौशी तरकी का जरीया भी बना हुआ है प्रोग्राम सफर हज में वक्त हो राए एक ब्रेक का ब्रेक के दोरान हकीम तुलिमान खान सिहत के मुतलिक चन्द आहम जानकारी फराहम करेंगे यहां पर लेते हैं एक ब्रेक ब्रेक के बाद प्रोग्राम का सिल्सला जारी रहेगा खुदा से मांग जो कुछ मांग ना हो ऐए अक्बर यही वदर है के जिल्लत नहीं सवाल के बाद नाजली प्रोग्राम में एक बर्फिर आपका खेर्मत्त है परिज हज के बेशुमार अन्वार और वरकात है हज के जरीए दुआएं पबूल होती है और दुनिया और आखरत में कामियाबी हासिन पूती है चलिए जानते हैं इस सिल्सले में मजी खुल्माए कराम क्या फर्माते हैं कई बरस पहले हजरत इबराहीम अलही सलम ने अल्ला के हुक्म से ये निदा दी थी कि अल्ला के बंदो अल्ला के घर की तरफ आओ जमीन के हर गोशे से आओ खाफ पैदल आओ खाफ सवारियों पर आओ जवाब मैं आज तक हर्मे पाक का हर मुसाफिर बुलंद आवाज से कह रहा है मैं हाजिर हूँ मेरे अल्ला मैं हाजिर हूँ तेरा कोई शरीक नहीं मैं सिर्फ तेरी तलबी पर हाजिर हूँ तारीफ तेरे लिए हैं नियमत तेरी है मुल्क तेरा है किसी चीज में तेरा कोई शरीक नहीं आलमगीर सत्थ पर मुसल्मानों के इस इश्टिमा के तालुक से उल्मा कहते हैं कि अवाम हज के हकी की मानू और मकसद को समझें हज असल में आललह तete और महबत और अखीदत का इजहार भी हूता है जिसमानी बादत भी है मानी बादत भी है जिस प्रोस्से हजमे गुजारा जाता है कि नाफाल से इनसां गुदरता है उसमें पूरी तरिके से उसकी तरवेप की जाती है कि वो जिन्दगी में खुदा का बंदे वाहिद का बंदा बने और हमेशा उसकी बंदगी में अपनी जिन्दगी वो लगाए बंदगाने खुदा के लिए वो खिद्मत बुजार भी बने और साथी साथ वो शेतानी खुवतों के साथ और नफसानी खाहिशात के साथ वो बराबर कश्मकश जारी रखिए इस तरह से वहाँ वो मिना में तीन दिन टहर कर रमे जिमार करता है और जिद्व जहत करता है, स्ट्रिगर करता है और सारे इंत्याजाद की वो खतम करके एहराम का कबड़ा बांद कर जानता है तो बिल्कुल इसी दिल्एक जैसे यहां उसके सारे इंत्याजाद खतम हो जाएं चाहेँ वो नसली हो, चाहे वो गुरोही हो, चाहेँ वो जबानी हो, चाहेँ वो किसी और één तरा क्या हो वो सिर्फ खुदा का बंदा है लेहादा उसी हैसिए से उसको तमावल के साथ आजिसी के साथ उनकी सारी के साथ उसको जिनी बुदाना चाहिए एक मरतबा इनसान हच पे जाता है जब हच का माना डिटेमिनेशन का होता है, मकसद का होता है, खस्त का होता है, जब एक मरतबा हच जानी का इरादा कर लेता है, ऐसा इरादा जो पुखता इरादा हो, तो जाहर सी बात है कि जब एक मरतबा हच पे जाकर वापस आता है, तो ज चन्नाई के हजहाऊस में फर्स नमाजों के बाद हज़ की एहमियत और फजीलत पर खुसूसी खिताबात होते हैं। हजहाऊस के दर और दीवार पर मुकद्स मकामाद की तसावीर और मनासिके हज़ की जानकारी फरहम की गई है। इस हज हाउस के आहाते में बाजार भी मौजूद है इस बाजार में सफर हज के लिए दरकार जरूरी अश्या फरुखत होती है चन्ने के दिहातों और छोटे शहरों से आने वाले आजमीन हज यही खरीदारी कर लेते हैं चन्ने के हज़ाउस के दामन में एक छोटा सा बाजार मौजूद है यहां पर एहराम, बेल्ट, चपल और दिगर अशिया फरुख्त होती हैं आजमीने हज़ की तमाम जरूरियात यहां पूरी हो जाती हैं मेरा पर एहराम है, बॐरका है, इजाब है, स्कार्फ है, सब अजगो आइटम सब यह ऐए हज़जें के लिए एहराम कपड़ा है और एहराम बिल्ट है अब सब कुछ झेले हैं हैं हम तिगर पूरा चीज़ की तकाती हैं हसरतू उमीदू और उमंगू से भराएं सफर अलाह की खुशनोदी हासिल करने का एहम तरिया है साथी नभी पाग इसमें की जयारत की साधत भी हासिल होती है वो रहमते बेकरा का द्रयाद देखो वो फर्श पे है अर्श का नक्षा देखो एहाजियों आसवू से आंखें धोकर देखो मेरे सरकार का रोज़ा देखो आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफर हज और हम मौझूद हैं शहर चन्ने में प्रोग्राम में वक्त हो राए एक ब्रेक का ब्रेक के दारान हकीम सुलिमान खान शिहत के मुतलिक चन्द आहम बातें पेश करेंगे तो नाजरें आप जिहत के मुतलिक जानकारी देखते रहिए देखते हैं यहां पर एक ब्रेक नाजरें प्रोग्राम सफर हज में एक पर फिर आपका इस्तख्वाल है जिन्दनी इस देख जिसको चार दिन की बात है बस हमेशा रहने वाली एक खुदा की इज़ाद है चन्दनी के हज मुतले आजमीन हज का काफिला कुछ ही देर में अपने मुबारक सफर का आगास करने वाना है हालत एहराम में आजमीन हज यहां से एरपोर्ट के लिए रवाना होंगे हज 2017 के लिए चन्दनी से आजमीन हज के काफिले एक के बाद एक रवाना हो रहे है 13 अगस्त से हज की परवाजूं का अखास हुआ है इस मरतबा तमिल नाडू हज कमीटी के जरिये तकरीबन 3500 आजमीन को हज की सादत हासिल होगी इनमें तमिल नाडू के इलावा पुदूचरी इंडुमान निकोबार के भी चन्द आजमीन शामिल है चन्ने के हज हास में मकामी आजमीन हज कयाम नहीं करते मकामी आजमीन अपना लगेज जमा करने के बाद घरू से एरपोर्ट पहुँचाते है जबके रियासत के दीगर अजला के आजमीन अपनी रवानगी से 48 घंटे कबल हज हास पहुँचते है यहां सफर की तमाम तयायों और जरूरी काख़ी कारवाईयां मुकमल कर लेते हैं कुछ वक्त अपने अजीजों और रिष्टेदारों के साथ गुजारते हैं युही हज हास में रवानगी का ऐलान होता है अल्ला के ये महमान घुसल करने के बाद एहराम बांध लेते हैं एहराम बांधते वक्त कई रजाकार आजमीन हज की मदद करते हैं हज होस में कदम कदम पर रजाकार आजमीन हज की रहनुमाई करते हैं यहां चंदेक रजाकार मौजुद हैं जो आजमीन हज को एहराम पहना रहे हैं बताएए आपकी खिदमत आपकी जुमेदारी एहराम पहनाने किये एहराम के साथ हदका उन्हां सिकाना किये क्या बताते हैं आप अहराम के तालुक से क्या बताते हैं इसारा और पूरा सा अला तला रुकाट करता है और गुने के कामों से बंचना है और लड़ाई फसाद करने से और दूसरे के कमी कोता ही देखने से अला तला मना करता है साथे साथ एहरा में सार खुला हो रहना, सूरत खुला हो रहना और खुजबो लगाना नहीं, खुजबो नहीं लगाना, सुंगना, पीना लगाना भी नहीं अब खुजबो के चीज़ां पीना भी नहीं, साथे साथ बाल वगरा नहीं नहीं निकालना और सिया सिला हुआ कपड़ा नई पेरना चपल पेर में चपल वी चपल पेरना और जमीन के वुदूत के अंदर जमीन के जाननोरों को मारना नहीं और भाईं के पत्ते वगरा तोड़ना नहीं ये पूरी पाफ़दी हम करना है कि शाला तमाम आजमीन हज एहराम बांधने के बाद हज हाउस की मस्जद में इकठा होते हैं इस मौके पर आजमीन को सफर के मुतलिक जरूरी हिदायतیں दी जाती हैं इज्दमाई दुआ के बाद आजमीन हज हाउस से बसूं के जरिये एरपोर्ट के लिए रवाना होते हैं रवानगी के आँखरी मरहले में हालत एहराम में आजमीन हज पर एक अजीब सी कैफियत तारी रहती हैं अल्ला के ये खास बंदे अपने जजबात, एहसासात और तासुरात का इज़ार कुछ ही हो करते हैं सारे आलम के लिए और हमारे इसलाम का बोलबला हो जाए सब कुछ सुकून और चाइन हो इंशालला ये दुनिया के लोग मुसल्मान पूर्वे लोग का वस्ते इंशालला दौा करना खायर की दौा वागेंगे इंशालला और उनके भी हादरिन के लिए दौा करेंगे रवानगी के इस मंजर को देखने के लिए आजमीन हज को मुबारक बादी और उन से दौाओं की दर्खास के लिए हज हाउस के अंदर और बाहर अवाम का एक बड़ा हुझू मुझूद रहता है खवेश अकारिब आजमीन की रवानकी तक यहां रहते हैं अपने एहले खाना को एहराम की हालत में देखकर खुशी का इधार करते हैं कई रजाकार हज हाउस से एरपोर्ट तक आजमीन को रवाना करते हैं इश्क और अकीदत के इस सफर पर रवाना होने के बाद जब बैतुल्ला में हाजरी होती है तो दिल से यही आवाज निकलती है कि ढूंडते ढूंडते जा पहुँचे हम उसके घर तक दिले गुम गुष्टा मेरे हक में तो रहबर निकला जजब दिल ने आज कोई यार में पहुचा दिया जीते जी मैं गुल्शन जन्नत में दाखिल हो गया चन्ने के हजहोस में हर तरफ नूरानी माहोल देखने को मिलता है यहां पर नाथखा हज़राद भी मौजूद रहते हैं नाथखा मौनवर शेरीफ हमारे साथ मौजूद हैं बताईए कौन सी नाथपेश करें काश देह लीजे मुहम्मद पे बिछोना होता कितना बेमिसल मेरा जागना सोना होता काश देह लीजे मुहम्मद पे बिछोना होता नाजरीन ये था प्रोग्राम सफरेहच का हमारा आज का एपिसोड जो शहर चन्ने से पेश किया जा रहा था उमीद के पसंद आया होता मेजबान रोप अहम्मद हजूर कैमरामैन जोके उता प्रहच की उरीकी लोग्रीन जो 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 विजा जजब आदाब लब्स्ताब्स आदाब्स